नमस्कार दोस्तों, सामने देख पा रहे हैं काफ़ी सारी भैंसें खड़ी हैं और ये वीडियो लेके आ रहे हैं जानी पहचानी जगह दांगी dairy फार्म से। बहुत सारी भैंसें, काफ़ी सारी भाई का काम लगभग 50-60 जो है वो भैंसें रखते हैं। दूध बेचने का मेन काम, साथ में जो है भैंसें बेचने का भी आजकल कर रहे हैं काफ़ी दिनों से। तो पूछेंगे डिटेल से जानकारी लेंगे। सामने देखिए <coughs> गाड़ी भी जो है वो लगी हुई है, शायद बिकी हुई भी भैंसें हैं। सभी भैंसों के बारे में जानकारी लेंगे, पूछेंगे। भाई साहब नमस्कार।
नमस्कार भाई साहब।
भाई साहब कितनी भैंसें खड़ी हैं, ये गाड़ी किधर जा रही है?
ये जबलपुर जाएगी जी।
और भैंसें कितनी खड़ी हैं टोटल?
टोटल भैंसें मेरे पास अब बाईस तेईस भैंसें खड़ी हैं।
और जबलपुर जो गाड़ी जाएगी उसमें कितनी भैंसें जाएंगी?
उसमें नौ भैंसें जाएंगी।
नौ भैंस बिकी हुई हैं, बाकी भैंसें बिक्री वाली है बाईस तेईस में से।
बिक्री वाले। हाँ जी,
तो किधर से दिखाना शुरू करेंगे?
यहीं से ही स्टार्ट कर देंगे जी।
इधर से कर दो। ये जो ये ये बिकी हुई है बिना बिकी हुई?
ये बगैर बिकी हुई है जी।
अच्छा, इस इसको खोलो जी। ये देखिए काफ़ी बढ़िया लंबी तगड़ी जोटी है। बताओ जी इसके बारे में, क्या रेट है, क्या कितना दूध है?
ये दूसरे की झोटी है जी।
ठीक है जी।
अब इसके सोलह लीटर दूध है।
कितने दिन की ब्याई में?
ये आज सात दिन की होगी जी।
सात दिन की ब्याई हुई में सोलह लीटर दूध है। क्या कीमत रखी है जी इसकी?
इसकी कीमत है जी एक लाख अस्सी हज़ार रुपये जी।
एक लाख अस्सी हज़ार रुपये कीमत रखी है। सात दिन की ब्याई में सोलह किलो दूध। बहुत ही खूबसूरत जोटी, देखिए चेहरा सींग बहुत ही शानदार। एक अस्सी भाई साहब ने कीमत रखी है।
बीस
बहुत ही कम ऐसा ऐसा पशुधन देखने को मिलता है।
सुरेंद्र भाई बाईस लीटर दूध देगी ये।
बाईस लीटर पिछले साल दिया, कितना दिया हुआ है?
ये खारकिन सोलह सत्रह लीटर दूध दिया है जी।
सोलह सत्रह पहले ब्यांत में दिया है।
हाँ जी, बालसमंद गांव से आई हुई है ये।
ठीक है ठीक है ठीक है। बहुत ही शानदार, देखिए पीठ की क्वालिटी भी बहुत ही बढ़िया है। बहुत ही शानदार जोटी बिक्री के लिए जो है ये भाई साहब के पास उपलब्ध है। ये भैंस भाई साहब कौन से ब्यांत की है, कितना दूध है जी?
हाँ जी, ये तीसरे ब्यांत की है जी। अब दूध इसके तो चौदह लीटर दूध है जी।
चौदह लीटर दूध तैयार है, तीसरा ब्यांत है।
हाँ जी, हाँ जी, ये बेचेंगे एक लाख पच्चीस हज़ार रुपये जी।
ये कितने की बेचनी है? एक लाख पच्चीस हजार रुपये की। देखिए तीसरे ब्यांत की कितना दूध बताया, दोबारा बताना?
अब दूध इसके जी चौदह लीटर दूध है जी।
चौदह लीटर। कितने दिन की ब्याई हुई में?
ये एक हफ्ते की होगी जी।
एक हफ्ते की। थोड़े से जो नीचे जाली सी बनी हुई है थनों पे ना।
हाँ, दूध की बहुत अच्छी है जी।
अच्छा, एक पच्चीस की बेचनी है।
हाँ, बहुत अच्छी दूध की जी।
ठीक है। पूंछ भी थोड़ी ज़्यादा सफ़ेद है। इससे आगे ये अपने घर की है या बिकी हुई है?
ये घर की है जी।
अच्छा, ये भी बताओ फिर कौन से ब्यांत की है?
हाँ जी, ये दूसरे ब्यांत की है जी। अभी बच्चा दिया है, दो तीन दिन हुए हैं।
दो तीन दिन बच्चा दिए हुए हैं।
हाँ,
कितना दूध है जी?
अब तो खीस से खाली हुई है जी, आज तो सुबह खाली करी है।
कितना दूध निकाल देगी?
काट देगी तेरह चौदह लीटर दूध तो।
तेरह चौदह लीटर दूध निकाल देगी। क्या कीमत रखी है?
इसकी एक लाख पंद्रह हज़ार रुपये जी।
एक लाख पंद्रह हज़ार रुपये कीमत रखी है, पंद्रह लीटर दूध दे देगी। देखिए फुल साइज इस जोटी का भी बढ़िया, आर्डर की क्वालिटी, थनों की क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी।
बस ये
उस साइड देखा है उस अभी ये सारी बिकी हुई है या बिकने वाली है?
हाँ जी, ये दिखा रहे ये नौ भैंसें ली है जी, जबलपुर से भाई आए हुए है।
अच्छा, जबलपुर से खोलो इसको, खोलो।
हाँ जी, खोलो भाई।
जबलपुर जाएंगी ये भैंसें। जबलपुर वो जगह जहां बहुत सारी भैंसें हरियाणा से बिक के जाती हैं। बताओ जी इसके बारे में बताओ।
ये तो सुरेंद्र भाई हमने पुट्ठा ही दिया है।
अच्छा,
हाँ, नौ भैंसों का इकट्ठी भैंसें दी है।
किस रेट में दी है जी?
ये अठानवे हज़ार के हिसाब से दी है जी।
अठानवे हज़ार रुपये की एक भैंस। दूध कितना है वैसे इस भैंस में कितना दूध है?
इसके दूध होगा जी मेरे ख्याल में पंद्रह लीटर दूध है जी।
पंद्रह लीटर। कितने दिन की ब्याई में?
ये होगी दस बारह दिन की ब्याई हुई जी।
दस बारह दिन की ब्याई में पंद्रह लीटर दूध है। ब्यांत कौन सा?
ये तीसरे ब्यांत की है जी।
तीसरे ब्यांत की पंद्रह लीटर दूध, अठानवे हज़ार रुपये के हिसाब से दस भैंसें दी हैं।
ये ये भाई ने दो टाइम चौ चौक की भैंसें ली है।
ठीक है, अठानवे हज़ार के हिसाब से दी हैं दस भैंसें। एक भैंस हम देख चुके हैं, देखिए बहुत ही शानदार क्वालिटी की है। और इससे आगे वाली खोल के दिखाते हैं, ये भी उसी जो है बैच में जा रही है। ये कितने, ये इसमें कितना दूध है जी?
दूध इसके भी चौदह लीटर दूध है जी अब तैयार।
ये कौन से ब्यांत की है?
ये दूसरे ब्यांत की है जी।
दूसरा ब्यांत चौदह लीटर दूध, ये भी एक लाख रुपए के हिसाब से ही, अठानवे हज़ार के हिसाब से।
हाँ जी, हाँ जी,
अठानवे हज़ार की भैंस देखिए, चौदह चौदह लीटर दूध दो जोटियों में देख चुके हैं, दोनों बहुत ही शानदार हैं। और पुट्ठा जो बात कर रहे हैं, लोड नौ भैंसों का नौ लाख में दिया है, उस हिसाब से भाई साहब ने इकट्ठा ही रेट बता दिया, अलग अलग बताने की जगह, चाहे कोई सवा लाख की आई हो, चाहे कोई पिचहत्तर हज़ार की आई हो, तो अठानवे हज़ार के हिसाब से पड़ रही है।
हाँ जी, जी।
इसमें कितना दूध है जी?
इसके दूध है जी तेरह लीटर दूध है जी।
तेरह लीटर। कितने दिन की ब्याई हुई है?
ये होगी जी एक हफ्ता की ब्याई होगी जी।
एक हफ्ते की ब्याई, तेरह लीटर दूध। देखिए साफ सुथरी भैंस, ये भी उसी लोड में जो है जा रही है। आगे वाली खोलो जी, इससे आगे इसमें कितना दूध है जी?
इसके बारह लीटर दूध है जी, दूसरे की है जी ये।
दूसरा ब्यांत बारह लीटर दूध।
हाँ,
तो ये कितने दिन की ब्याई हुई है?
ये तो ब्याई तो होगी जी सुरेंद्र भाई, पच्चीस दिन की होगी, बीस पच्चीस दिन की। ये पुट्ठे में ही भाई ने ली है।
अच्छा, ठीक है, ठीक है।
हाँ जी,
ये देखिए एक और साफ सुथरी भैंस भाई के यहाँ से हरियाणा को जाना जाता है अच्छी मुर्रा नस्ल की भैंसों के लिए, और डिमांड हरियाणा की भैंसों की ज़्यादा। उसका कारण ये है कि लंबे टाइम दूध देना, शांत भैंसें हैं, बंद ही रहने दो भाई। ये भी उसी रेट में जा रही है ना?
जी, हाँ जी।
दूध कितना है इसमें?
इसके दूध है जी चौदह लीटर दूध है। थोड़ा सा दिखाओ कम है, लेकिन दूध की बहुत अच्छी भैंस है जी।
अच्छा, चौदह लीटर अभी तैयार है।
हाँ जी, तैयार है जी।
ये ये वाली भैंस
इसके अठारह लीटर दूध तैयार है जी अब सुरेंद्र भाई।
अठारह लीटर, बहुत बढ़िया जी, बड़े अडर वाली है, अठारह लीटर दूध तैयार है।
हाँ जी, हाँ हाँ जी,
देखिए ये भी अठानवे हज़ार वाले लोड में जा रही है भैंस, बहुत बढ़िया जोशीले अडर की है, पतली ज़रूर है, कमज़ोर थोड़ी ज़रूर है, लेकिन बढ़िया जोशीला अडर है।
हाँ जी, हाँ ना।
ये वाली जी, ये इसमें कितना दूध है?
ये ये बारह तेरह लीटर दूध इसका है जी।
ये कितने दिन की ब्याई है?
ये तो हफ़्ते की होगी जी।
सात दिन की ब्याई में बारह तेरह लीटर दूध। ये वाली चौदह लीटर दूध से कोई
या ये तेरह चौदह लीटर दूध है जी।
तेरह चौदह से तो कम कोई नहीं रहती होगी।
हाँ नहीं कोई हाँ जी हाँ जी। इसके भी चौदह लीटर दूध है जी तैयार।
इस भैंस में इसमें चौदह लीटर दूध तैयार है, ठीक है।
हाँ जी।
देखिए इसमें चौदह लीटर दूध है, लगभग तेरह चौदह पंद्रह तेरह से लेके अठारह किलो दूध वाली है। यही ना अठारह है ना इसमें जो,
हाँ जी इसका अठारह लीटर दूध है जी।
तो तेरह से अठारह वाली हैं। जो भाई जबलपुर से आए हुए हैं उनसे भी बात करवाते हैं आपकी। तो देखिए शानदार भैंस से जो भी भाई वीडियो देख रहे हैं, मैं कहूँगा आज की डेट में पहले कभी टाइम होता था रोहतक और जींद जो मेन ठिकाने होते थे, वहाँ बाहर का जो कस्टमर है भैंस लेने वाला वो आता था। और अभी फ़िलहाल जो है Hisar एक किस्म से गढ़ बनता जा रहा है। Hisar में काफ़ी सारे भाई भैंसे लेने आते हैं और दांगी dairy फार्म पे काफ़ी अच्छी अच्छी भैंसें रूटीन में मिलती रहती हैं। पशु बांध के बेचने वाले कम गिने चुने फार्म है, उनमें दांगी dairy फार्म का भी नाम आता है। तो अभी जो भाई जबलपुर से आए उनसे बात करते हैं। भाई साहब नमस्कार।
नमस्ते भैया।
भाई साहब क्या नाम है जी अपना?
मेरा गोलू यादव कोसम घाट।
गोल गोलू यादव,
कोसम घाट जबलपुर कोसम घाट।
कोसम घाट में अपना dairy फार्म है।
हाँ जी।
कितनी नौ भैंसे लेके जा रहे हो? अकेले आप आए हो या और भी भाई आए हैं?
मैं अकेले ही आया हूँ वहाँ से।
अच्छा, आपका खुद का dairy फार्म है।
हाँ जी।
क्या रेट में बिकता है जी उधर दूध?
साठ रुपये लीटर।
साठ। कितने दिन हो गए आपको भाई साहब के पास आए हुए?
तीन दिन हो गए आज।
हाँ।
तीन दिन में नौ भैंसे पसंद कर लिया।
हाँ जी।
कितने टाइम चुआई की है जी भैंसों की?
दोनों टाइम दो टाइम।
दो टाइम सभी अपनी तसल्ली करके लिए हैं।
हाँ जी।
कैसा व्यवहार रहा भाई साहब का, दांगी साहब का?
बढ़िया एक नंबर।
कोई समस्या रही हो किसी तरह की?
नहीं नहीं कोई प्रकार की नहीं सब बढ़िया रहा।
सभी अपने फार्म से दिए हैं या बाहर से भी दिलवाई है?
बाहर से भी दिलवाई हैं कुछ भैंस।
अपने फार्म से भी दिए हैं।
अपने फार्म से भी दी हैं हमने।
ठीक है, दोनों जगह से आपको पसंद करवा दी है, बाहर से भी और घर से भी।
हाँ जी। हाँ जी।
तो बाहर बढ़िया लगी या भाई के फार्म पे बढ़िया लगी?
भाई के फार्म पे भी बढ़िया थी और बाहर भी जो थी वो ठीक ही थी।
अच्छी भैंसे दी।
हाँ जी।
ठीक है, तो पहले भी रखी है भाई साहब मुर्रा नस्ल की भैंसे या अभी पहली बार ले रहे हैं?
नहीं नहीं पहले भी रखी हैं जी सौ भैंस करीब है।
सौ भैंस है, बहुत बढ़िया जी।
हाँ जी।
चलो ठीक है भाई जी, बहुत बहुत धन्यवाद यादव साहब आपका भी हरियाणा में आने के लिए। और ये देखिए वीडियो ज़्यादा लंबी, जैसा कि मैं बार बार कहता हूँ कि जितना छोटो छोटा वीडियो होगा उतना बढ़िया, कम से कम टाइम में आप भाइयों तक ज़्यादा से ज़्यादा पैसे पहुँचाने का हमारा जो है मकसद रहता है कि आपका ज़्यादा टाइम भी ना ले। तो जो भाई वीडियो देख रहे हैं, वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें।
आदमी रहा है बुला लिया वाले।
और दांगी साहब से जुड़ना चाहते हैं, इनके कॉन्टैक्ट नंबर मैं उपलब्ध करवा रहा हूं, आप इनसे बात कर सकते हैं, पूछ सकते हैं।
क्या मिला बुला के लिया।
तो ये देखिए आज का वीडियो दांगी dairy फार्म से लेके आए और इनके फार्म पे लगातार अच्छी अच्छी भैंसें मिलती रहती हैं, आप संपर्क कर सकते हैं। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, फेसबुक पे देख रहे हैं हमारे पेज को लाइक करें, यूट्यूब पे देख रहे हैं चैनल को Subscribe करें। सभी भाइयों को मेरी तरफ से नमस्कार।